पतंजलि सूत्र। विवेकपूर्ण व्यक्ति जानता है कि हर चीज़ दुख की ओर ले जाती है, परिवर्तन के कारण, चिंता के कारण, पिछले अनुभवों के कारण और उन द्वंद्वों के कारण जो तीन गुणों और मन की पाँच वृत्तियों के बीच आ बनते हैं। भविष्य के दुख को विनष्ट करना है, दृश्य और दृश्य के बीच का संबंध जो कि दुख बनाता है उसे तोड़ देना है। इसको ओशो समझाते हैं। ओशो कहते हैं, जीवन एक रहस्य है और जीवन के पार बारे में पहली रहस्य भरी बात यह है कि तुम जीवित हो और हो सकता है तुम्हारे पास जीवन बिल्कुल ही ना हो। केवल जन्म केवल जन्म लेना ही पर्याप्त नहीं होता है जीवन पाने के लिए। जन्म लेना तो मात्र एक अवसर होता है। तुम इसका उपयोग कर सकते हो जीवन पाने में और तुम इसे चूक भी सकते हो। तब तुम एक मुर्दा जीवन जियोगे। केवल बाहरी तौर से वह जीवन जैसा जान पड़ेगा, लेकिन गहरे तल पर तुम्हें कोई जीवंत तरंग न होगी। जीवन अर्जित करना पड़ता है, व्यक्ति को कार्य करना होता है उसके लिए। वह तुम में पड़े बीज की भांति होता है। उसे ज़रूरत ज़्यादा प्रयास की, ज़मीन की, मिट्टी की, ध्यान देने की, प्रेम की, जागरूकता की। केवल तभी बीज प्रस्फुटित होता है, केवल तभी संभावना होती है कि किसी दिन वृक्ष में फल लगेंगे, किसी दिन उसमें फूल खिलेंगे। जब तक कि तुम पूरे खिलने की अवस्था तक नहीं पहुँच जाते, तब तक तो तुम कहने भर को ही जीवित होते हो, लेकिन तुमने खो दिया होता है अवसर। जब तक कि जीवन एक उत्सव नहीं बन जाता, वह जीवन वह जीवन होता है, वह व्यक्ति जीवित भी नहीं कहलाता। आनंद, निर्वाण, संबोधि, जो कुछ भी तुम इसे कहना चाहो, वही है परम विकास। यदि तुम दुखी रहते हो तो तुम जीवित नहीं होते। वह दुख ही दिखता है कि तुम चूक गए हो किसी चरण को। वह दुख ही एक संकेत है कि, कि जीवन भीतर संघर्ष कर रहा है स्फोटित होने के लिए, लेकिन खोल बहुत कठोर है। बीज का आवरण उसे बाहर नहीं आने दे रहा होता। अहंकार बहुत ज़्यादा होता है और द्वार बंद होते हैं। दुख और नहीं है, दुख और कुछ भी नहीं है सिवाय संघर्ष के कि जीवन फूट पड़े लाखों रंगों में, लाखों इंद्रधनुषों में, लाखों फूलों में, लाखों लाखों गीतों में। दुख एक नकारात्मक अवस्था है। वस्तुतः दुख और कुछ नहीं सिवाय आनंद के अभाव के। इसे बहुत गहरे में समझ लेना है, अन्यथा तुम तो लड़ने लगोगे दुख के साथ, और कोई लड़ नहीं सकता किसी अभाव के साथ। वह होता है बिल्कुल अंधकार की भांति। तुम नहीं लड़ सकते अंधकार के साथ। यदि तुम लड़ते हो तो एकदम मूढ़ होते हो। तुम जला सकते हो दिया और अंधकार तिरोहित हो जाता है, लेकिन तुम लड़ नहीं सकते अंधेरे से। किसके साथ लड़ोगे तुम? अंधकार अस्तित्वगत नहीं होता, वह होता ही नहीं। वह कोई ऐसी चीज़ नहीं कि जिसे तुम बाहर फेंक सको कमरे के, या मार सको, या उसे पराजित कर सको। तुम अंधकार के विषय में कुछ नहीं कर सकते। यदि तुम करते हो कुछ तो तुम्हारी अपनी ऊर्जाएँ ही नष्ट होंगी, अंधकार वहाँ बना रहेगा ठीक उसी तरह ज्यों का त्यों। यदि तुम अंधकार के विषय में कुछ करना चाहते हो तो तुम्हें कुछ करना होता है प्रकाश के विषय में, अंधकार के विषय में तो बिल्कुल कुछ भी नहीं। तुम्हें जलाना पड़ता है दिया और अचानक कहीं कोई अंधकार नहीं होता। दुख है अंधकार की भांति, वह कोई अस्तित्वगत बात नहीं। और यदि तुम दुख से लड़ना शुरू कर देते हो तो तुम लड़ते रह सकते हो दुख से, लेकिन और ज़्यादा दुख निर्मित होगा। यह तो मात्र एक सूचना होती है, एक स्वाभाविक सूचना तुम्हारी अंतःसत्ता के विषय में कि जीवन अभी भी संघर्ष कर रहा है पैदा होने के लिए। दिया अभी प्रकाशित नहीं हुआ, इसीलिए है दुख। आनंद का अभाव है दुख। और कुछ किया जा सकता है आनंद के विषय में, लेकिन दुख के लिए तो कुछ भी नहीं किया जा सकता। तुम होते हो और तुम कोशिश किए चले जाते हो उसे सुलझाने की। यहाँ इस बिंदु पर धार्मिक और अधार्मिक आदमी का मार्ग अलग हो जाता है, वे अलग हो जाते हैं। अधार्मिक आदमी लड़ने लगता है दुख के साथ, ऐसी स्थितियाँ बनाने की कोशिश करता है जिनमें वह दुखी नहीं होगा। दुख को अपनी नज़रों से, दृष्टि से कहीं दूर धकेलने लगता है, दूर धक्का देने लगता है। धार्मिक व्यक्ति खोजने लगता है आनंद, खोजना शुरू कर देता है परमानंद को, सच्चिदानंद को। तुम कह सकते हो इसे परमात्मा। अधार्मिक आदमी अभाव के साथ लड़ता है, धार्मिक आदमी लाने की कोशिश करता है अस्तित्वगत को, प्रकाश, आनंद की मौजूदगी को। ये मार्ग बिल्कुल ही विपरीत है, वे कहीं नहीं मिलते। एक साथ मीलों तक समानांतर चल सकते हो, लेकिन वे मिलते कहीं नहीं। धार्मिक आदमी को उस जगह तक वापस आना पड़ता है जहाँ ये दो मार्ग विभक्त होते हैं और अलग होते हैं। उसे आना होता है उसे समझ तक कि अंधकार से लड़ना, दुख से लड़ना एक पागलपन है। भूल जाओ इस बारे में और इसके विपरीत प्रकार के लिए कुछ करो। एक बार प्रकार प्रकाश पहुँचता है तो तुम्हें कुछ और करने की ज़रूरत नहीं होती। दुख तिरोहित हो जाता है, अंधकार तिरोहित हो जाता है। जीवन होता है केवल एक संभावना के रूप में, तुम्हें उस पर कार्य करना पड़ता है, तुम्हें उसे ले आना होता है सच्ची अस्तित्वगत अवस्था तक।
कोई जीवंत उत्पन्न नहीं होता है, केवल जीवंत होने की संभावना लिए रहता है। कोई उत्पन्न नहीं होता है दृष्टि सहित, केवल देखने की संभावना लिए रहता है। जीसस अपने शिष्यों से कहते, यदि तुम्हारे पास कान है तो सुनो, यदि तुम्हारे पास आँख है तो देखो। वे शिष्य तुम जैसे ही थे, उनके पास आँखें थीं, उनके पास कान थे, वे अंधे या बहरे नहीं थे, क्योंकि जीसस कहते रहे कि यदि उनकी आँखें होती तो वे देखते। वह क्राइस्ट को देखने की क्षमता के विषय में कह रहे थे, वह क्राइस्ट सुनने की सक्षमता की बात कर रहे थे। कैसे तुम सुन सकते हो क्राइस्ट को यदि तुमने नहीं सुनी होती तुम्हारी अपनी आंतरिक आवाज़? असंभव, क्योंकि क्राइस्ट और कुछ नहीं सिवाय तुम्हारी आंतरिक आवाज़ के। कैसे तुम देख सकते हो क्राइस्ट यदि तुम स्वयं को नहीं देख पाते हो? क्राइस्ट तुम्हारी आत्मा के अपनी परम महिमा में खिलने के, अपना परम विकास पाने के सिवाय कुछ नहीं। तुम जीते हो एक बीज की भांति। कुछ कारण होते हैं जिनका, जिनकी वजह से व्यक्ति भी भांति जिए चला जाता है, और निन्यानवे प्रतिशत लोग जीते हैं बीज की भांति। जरूर कोई बात होगी इनमें। बीज की पड़ता है। बीज की भांति बने रहने से आदमी ज़्यादा सुरक्षित अनुभव करता है, उसके चारों ओर सुरक्षा होती है। बीज असुरक्षित नहीं होता है। एक बार प्रस्फुटित होता है वह तो वह बन जाता है असुरक्षित। उस पर आक्रमण किया जा सकता है, वह मारा जा सकता है। जानवर हैं, बच्चे हैं, इतने लोग मौजूद हैं। एक बार बीज पौधे के रूप में खिल जाता है तो वह हो जाता है कवचहीन, संरक्षणहीन, खतरे शुरू हो जाते हैं। जीवन एक बड़ा साहस है। बीज में रहकर, बीज में छिपे रहकर तुम सुरक्षित होते हो, बचाव में होते हो, कोई तुम्हें नहीं मारेगा। कैसे तुम्हें मारा जा सकता है यदि तुम जीवित ही ना हो तो? असंभव। केवल जब तुम जीवित होते हो तभी तुम मारे जा सकते हो। जितने ज़्यादा तुम जीवंत होते हो उतने ज़्यादा तुम असुरक्षित होते हो। जितने ज़्यादा तुम जीवित होते हो उतने ज़्यादा खतरे होते हैं तुम्हारे आसपास। एक संपूर्णतया जीवंत व्यक्ति बड़े से बड़े खतरों में जीता है। इसलिए लोग बीज की भांति जीना चाहते हैं, संरक्षित, ध्यान रखना, जीवन का असली स्वभाव ही है असुरक्षा। तुम सुरक्षित जीवन नहीं पा सकते, तुम पा सकते हो केवल सुरक्षित मृत्यु। सारे बीमे होते हैं मृत्यु के लिए, जीवन का कोई बीमा नहीं हो सकता। सारी सुनिश्चितता है बचाव के लिए, सुरक्षा के लिए, बंद रहने के लिए। जीवन खतरनाक होता है, लाखों खतरे होते हैं आसपास, इसलिए निन्यानवे प्रतिशत लोग बीज बने रहने के पक्ष में ही निर्णय हैं। लेकिन क्या बचा रहे होते हो तुम? बचाने को कुछ है नहीं।
क्या सुरक्षित रख रहे हो तुम? सुरक्षित रखने अंततः कुछ भी नहीं। बीज तो उतना ही मृत है जितने की रास्ते में कंकड़ पत्थर। और यदि वह बीज की भांति ही बना रहता है तो दुख आएगा ही। दुख आएगा क्योंकि इस तरह होने में उसकी अर्थपूर्णता न थी। उसकी नियति बीज होने की न थी, बल्कि उससे बाहर आ जाने की थी। पक्षी को छोड़ना पड़ता है अंडे के खोल को, अपरसीम के लिए, खतरनाक आकाश के लिए, जहाँ की हर चीज़ संभव होती है, और उन तमाम संभावनाओं सहित मृत्यु भी होती है वहाँ। जीवन जुम उठाता है मृत्यु का, मृत्यु के जीवन के विपरीत नहीं। वे लोग जो कि जीवित रहना चाहते हैं, उन्हें एक चीज़ का निर्णय लेना है। उन्हें मृत्यु को स्वीकार करने की बात का निर्णय लेना है। उन्हें न केवल स्वीकार करना होगा मृत्यु को, उन्हें तो उसका बल्कि उन्हें तो स्वागत करना है मृत्यु का। हर क्षण उन्हें तैयार रहना होगा उसके लिए। यदि तुम नहीं स्वीकार करते हो मृत्यु को तो तुम बिल्कुल शुरू से ही मुर्दा बने रहोगे। वही है बचाव का एकमात्र रास्ता। तुम बने रहोगे बीज, पक्षी मर जाएगा अंडे की खोल में। बहुत से पक्षी मर जाते हैं अंडे की खोल में। तुम हो यहाँ पर। यदि तुम मुझसे कोई मदद चाहते हो तो मुझे तोड़ने दो तुम्हारा कवच, तुम्हारी सुरक्षाएँ, तुम्हारे बैंक खाते, बीमाएँ। मुझे बनाने दो तुम्हें खुले हुए, असुरक्षित। सुरक्षित तो तुम रहोगे कवच में और जल्दी ही तुम एक सड़ी हुई चीज़ बन जाओगे। बाहर आ जाओ उससे। कवच है तुम्हारे बचाव के लिए, तुम्हें मारने के लिए नहीं। उसका उद्देश्य यही कि तुम्हें सदा खोल में ही रहना चाहिए। अच्छी होती है यह बात। शुरू में यह बचाव भी करती है, जब तुम बहुत सुकोमल होते हो, विकसित हो रहे होते हो बाहर आने की दृष्टि से। लेकिन जब तुम तैयार होते हो तब तोड़ना ही होता है खोल को, चाहे कितनी ही अस, असुविधा हो, कितने ही समस्याएँ आपको। जब तुम सुकोमल होते हो बाहर आने को, दृष्टि से, लेकिन जब तुम तैयार होते हो तब तोड़ना ही होता है खोल को। कितनी ही सुविधा में, कितने ही स्थित हो तुम। खोल में एक पल भी और बिताया तो तुमने खो दी संभावना। तुम खो दोगे अवसर, जीवित होने का और आकाश में उड़ने का। निसंदेह खतरे हैं, लेकिन खतरे हैं। बिना खतरों के संसार असुंदर होगा और बिना खतरों की ज़िंदगी कोई बहुत जीवंत नहीं हो सकती है। इसलिए गहरे तल पर हर पुरुष और हर स्त्री को खतरों के बीने की एक अंत प्रेरणा होती है। वह अंत प्रेरणा है जीवन के लिए। इसलिए तुम पर्वतों पर चले जाते हो, निकल पड़ते हो अज्ञात यात्रा पर। इसलिए आदमी कोशिश करता है चाँद पहुँचने की, कोशिश करता है एवरेस्ट तक पहुँचने की, चल पड़ता है समुद्री यात्रा पर किसी छोटी सी हाथ की बनी नाव लेकर। खतरे के लिए एक अंत प्रेरणा होती है, वह आंतरिक प्रेरणा होती है जीवन के प्रति। मत मारना उस आंतरिक प्रेरणा को, अन्यथा तुम यहाँ होगे और जीवित ना होगे। यदि तुम मुझे ठीक से समझो तो जब मैं तुम्हें संन्यासी बनाता हूँ, जब मैं सन्यास में दीक्षित करता हूँ, मैं तुम्हें तो मैं दीक्षित करता हूँ असुरक्षा के लिए। बिना खोल के जीवन में सन्यास है खोल से बाहर होने की एक छलांग, और खोल है अहंकार। अहंकार एक सुरक्षा है तुम्हारे चारों ओर एक दीवार की भांति। इसलिए अहंकार इतना ज़्यादा कंपित होता है। कोई कहता है कुछ या कि कोई केवल हंस पड़ता है तुम पर, और वह यूँ ही किसी कारण से हंसता है और तुम्हें चोट लगती है। तुम स्वयं का बचाव शुरू कर देते हो, तुम लड़ने को तैयार हो जाते हो। जो कुछ भी खतरनाक जान पड़ता है उसके साथ लड़ने को तत्परता से अहं अहंकार है उसका कारण। अहंकार एक निरंतर संघर्ष है जीवन के विरुद्ध, क्योंकि जीवन खतरनाक होता है। जहाँ कहीं जीवन प्रयत्न करता है तुम्हारे पास पहुँचने का, अहंकार वहाँ एक चट्टान की भांति मौजूद रहता है तुम्हारा बचाव करने को। इस चट्टान को पार कर जाओ, अहंकार के इस कवच को तोड़ डालो, इसके बाहर आ जाओ। आकाश खतरा है, मैं नहीं कहता कि वहाँ कोई खतरा नहीं है, मैं ऐसा कह नहीं सकता। खतरा तो है, खतरे के ही खतरे ही खतरे हैं, लेकिन जीवन पल्लवित होता है खतरों में। खतरा ही है भोजन। Danger is food for life. खतरा जीवन के विरुद्ध नहीं, खतरा तो असली भोजन है, असली रक्त है, असली ऑक्सीजन है जीवन के बने रहने के लिए। खतरे में जियो, यही है संन्यास का अर्थ। अतीत तुम्हारा बचाव करता है, वह ज्ञात होता है परिचित। तुम अतीत के साथ एक आराम अनुभव करते हो। भविष्य होता है अपरिचित, अज्ञात भविष्य के साथ तुम पराया अजनबी करते हो। भविष्य सदा ही द्वार पर दस्तक देता हुआ अजनबी होता है। तुम सदा द्वार खोल देना भविष्य के लिए। वस्तुतः तुम चाहते हो कि तुम्हारा भविष्य बिल्कुल तुम्हारे अतीत की ही हो, एक दोहराव, यही है भय। और ध्यान रखना, तुम सदा सोचते हो कि तुम भयभीत हो मृत्यु से, लेकिन मैं कहता हूँ तुमसे, तुम भयभीत नहीं मृत्यु से, तुम भयभीत हो जीवन से।
मृत्यु का भय मूल रूप से जीवन का भय है, क्यों नहीं मर सकता है। यदि तुम भयभीत हो मृत्यु से तो तुम भयभीत होगे जीवन से। यदि तुम्हें भय होता नीचे गिरने का तो तुम्हें भय होगा ऊपर चढ़ने का, क्योंकि केवल वही लहर जो चढ़ती है वही गिरती है। यदि तुम्हें अस्वीकृत होने का भय होता है तो तुम भयभीत रहोगे कि दूसरे के पास कैसे जाएँ। यदि तो होता है अस्वीकृत होने का तो तुम प्रेम करने में अक्षम हो जाओगे। मृत्यु से भयभीत होकर तुम जीवन के प्रति अक्षम हो जाते हो। तब जिंदा रहने भर को जिंदा रहते हो और केवल दुख, अंधकार और काली रात तुम्हें घेरे रहती है। मात्र जन्म लेना ही पर्याप्त नहीं होता है, आवश्यक नहीं होता है, तुम्हें दो बार जन्म लेना होता है। हिंदुओं के पास इतने इसके लिए एक प्यारा शब्द है, वे इसे कहते हैं द्विज, दो बार जन्म लेने वाला। पहला जन्म तुम्हारे माता पिता द्वारा दिया गया जन्म मात्र एक संभावना है, एक संघटना है, अभी वास्तविक नहीं है वह। दूसरे जन्म की आवश्यकता है, यही है जिसे जीसस कहते हैं पुनर्जीवन। दूसरा जन्म जिसमें तुम सारे ढांचे तोड़ देते हो, सारे कवच तोड़ देते हो, सारे अहंकार, सारे अतीत परिचितों को, ज्ञात को तोड़ देते हो और तुम सरकते हो अज्ञात में, अपरिचित में, खतरों से भरे हुए अस्तित्व में। हर क्षण संभावना रहती है मृत्यु की, और मृत्यु संभावना के साथ ही हर क्षण तुम बन जाते हो और ज़्यादा जीवंत। वस्तुतः जीवन कभी मरता नहीं है, लेकिन यह अनुभव होता है उस व्यक्ति को जो जानता है कि जीवन क्या है। तुमने कभी भी पर्याप्त साहस एकत्र नहीं किया है खोल से बाहर आने का। कैसे जान सकते हो तुम कि जीवन क्या है, और कैसे जान सकते हो तुम कि जीवन मृत्यु विहीन होता है? तुम मर जाओगे, जीवन कभी नहीं मरता। तुम जियोगे दुख में क्योंकि तुम नकार देते हो जीवन को, अहंकार को। अहंकार है जीवन का नकार। अहंकार को नकार दो और जीवन घटेगा में। इसलिए सारे प्रज्ञावानों का जोर रहा है, जीसस, बुद्ध, मोहम्मद, महावीर, जरथुस्त्र, लाओत्से, वे सभी जोर देते हैं कि केवल एक बात पर, अहंकार को हटा दो और जीवन तुम में घटित होगा बहुत में। लेकिन तुम तो चिप चिपके रहते हो अहंकार से। अहंकार से चिपकने का अर्थ है अंधेरे से, दुख से चिपक जाना। यह सूत्र सुंदर है, इसे समझने की कोशिश करना। विवेकपूर्ण व्यक्ति जानता है कि हर चीज़ दुख की ओर ले जाती है, परिवर्तन के कारण, चिंता के कारण, पिछले अनुभवों के कारण और उन द्वंद्वों के कारण जो तीन गुणों और मन की पांतियों के बीच आ बनते हैं।
जीवन दुख है, इसको, इस सूत्र को समझाते हैं ओशो, कहते हैं, जीवन दुख है जैसा कि तुम इसे जानते हो। जीवन आनंदमय है जैसा कि मैं इसे जानता हूँ। तब तो हर ज़रूर अलग अलग चीज़ों की बात कर रहे होंगे, क्योंकि जीवन तुम्हारे लिए दुख और मेरे लिए सुख कैसे हो सकता है? तो हम बातें नहीं कर रहे हैं किसी एक चीज़ की। जब तुम बात करते हो जीवन की तो तुम उस जीवन की बात कर रहे हो जो मित बीज मात्र है। जीवन जिसकी केवल आशा ही है, स्वप्न और कल्पनाएँ हैं। वास्तविक प्रामाणिक जीवन नहीं, तुम बात कर रहे होते हो उस जीवन की जो केवल आकांक्षा करता है, लेकिन जानता कुछ नहीं, जो केवल ललकता है, लेकिन पहुँचता कभी नहीं। वह जीवन जो निरंतर घुटन अनुभव कर रहा होता है, लेकिन सोचता है कि घुटन सुविधा है। वह जीवन जो एक यातना भरा नरक है, लेकिन सदा सोचता है कि इसी नरक में से कुछ घटने वाला है, स्वर्ग पैदा होने वाला है। कैसे स्वर्ग उत्पन्न हो सकता है नरक में से? कैसे आनंद बच सकता है तुम्हारी पीड़ाओं से? नहीं, तुम्हारे पीड़ित जीवन से और पीड़ाएँ ही पैदा होंगी। एक बच्चा उतना दुखी नहीं होता जितना कि कोई वृद्ध व्यक्ति होता है। होना तो ठीक उल्टा चाहिए, क्योंकि वृद्ध ने तो जीवन इतना ज़्यादा जी लिया होता है, पहुँच ही रहा होता है शिखर के निकट, अनुभवों का शिखर, खिले हुए फूल, लेकिन वह कहीं से भी निकट नहीं होता इसके। एकदम इसके विपरीत जीवन चढ़ती हुई लहर नहीं रहा होता। वह नहीं पहुँचा है किसी स्वर्ग तक, बल्कि वह उतर गया है कहीं और गहरे और गहरे नरक में। वृद्ध से तो ज़्यादा स्वर्गीय जान पड़ता है कोई बाक। वृद्ध तो बनना चाहिए एक पुराना वृक्ष, एक विशाल वृक्ष, लेकिन वह नहीं बनता। वह पहुँच चुका होता है नरक से ज़्यादा अंधेरे क्षेत्रों में। यह ऐसा होता है जैसे कि जीवन एक गिरती हुई घटना हो, न कि चढ़ती हुई। जैसा कि तुम गिर रहे हो और अंधेरे क्षेत्रों में नहीं नहीं उठे। जैसे कि तुम गिर रहे हो और और अंधेरे क्षेत्रों में नहीं उठ रहे सूर्य की ओर। क्या घटता है वृद्ध को? एक बच्चा दुखी होता है, एक वृद्ध भी दुखी होता है। वे दोनों एक ही मार्ग पर होते हैं। बच्चे ने तो बस शुरू ही की है यात्रा और वृद्ध संचित कर लिया है सारी यात्रा के सारे दुखों को। नरक में से स्वर्ग नहीं जन्मता। यदि तुम आज दुखी हो तो तुम कैसे सोचते हो कि कल सुखी और आनंदपूर्ण हो सकते हो? तुम कल तुम्हारे आज से ही आएगा। है वह कल किसी आकाश में से नहीं आता। तुम्हारा कल आता है तुमसे ही। तुम्हारे बीते हुए कल एक साथ मिलकर आज को मिलाकर होने वाला है तुम्हारे आने वाला कल। यह तो सीधा साफ गणित है। आज तुम दुखी और पीड़ित हो तो कैसे यह है कि कल सुख और आनंद पूर्णता हो होगी? असंभव बात है, इम्पॉसिबल। जब तक तुम मर नहीं जाते ऐसा असंभव है, क्योंकि तुम्हारी मृत्यु के साथ सारे बीते कल भी मर जाएँगे।
तब यह बात तुम्हारे दुखों से आई होगी। तब यह बात एक ताज़ी घटना होगी। कोई ऐसी बात जो कि पहली बार घटती है, तब यह तुम्हारे मन में नहीं आएगी। यह आएगी तुम्हारी सत्ता में। तुम बन जाते हो द्विज, दो बार जन्मते हो। दुख की को समझने की कोशिश करना, क्योंकि हो, क्यों हो तुम इतने दुखी? Reason behind your sorrow, your sadness. कौन सी चीज़ निर्मित करती है इतना ज़्यादा दुख? मैं ध्यान से देखता हूँ तुम्हें, मैं झांकता हूँ तुम्हारे भीतर। दुख के ऊपर दुख है, परत दर परत। यह तो सचमुच एक चमत्कार है कि कैसे तुम जिए जा रहे हो। ज़रूर यही बात रही होगी कि आशा अनुभव से ज़्यादा मजबूत है, स्वप्न ज़्यादा शक्तिशाली है वास्तविकता से, अन्यथा कैसे जिए जा सकते थे तुम? तुम्हारे पास जीने को कुछ नहीं सिवाय इस आशा के कि कल किसी न किसी तरह कोई चीज़ घटित होगी जो हर चीज़ बदल देगी। आने वाला कल एक चमत्कार है और यही बात तुम सोच रहे हो बहुत जन्मों से। लाखों कल आए और आज बन गए, लेकिन आशा बची रहती है, फिर आशा जिए जाती है। तुम इसीलिए नहीं जीते कि तुम्हारे पास जीवन है, बल्कि इसलिए कि तुम्हारे पास आशा है। उमर खय्याम कहीं कहता है कि उसने बड़े विद्वानों, धर्मज्ञों, पंडितों, पुरोहितों, दार्शनिकों से पूछा, क्यों आदमी जिए ही चला जाता है? कोई नहीं दे सका जवाब। सबने कंधे उचका दिए, टाल गए बात। कहता है उमर खय्याम कि मैं बहुतों के पास गया जो अपने ज्ञान के लिए विख्यात थे, लेकिन मुझे द्वार से वापस ही लौट लौट जाना पड़ा। तब निराश होकर न जानते हुए कि किससे पूछना है, मैं एक रात आकाश को देख देख कर खूब रोया। मैंने पूछा आकाश से, मैंने कहा आकाश से, तुम तो यहाँ मौजूद रहे हो, तुमने देखी हैं वे सारी पीड़ाएँ जिनका कि अस्तित्व रहा है अतीत में। लाखों लाखों पीड़ित रहे हैं यहाँ, तुम जरूर जानते होगे लोग जिए ही चले जाते हैं। वाणी उतरी आकाश से आका, आशा के कारण। अर्थात आकाश ने कहा आशा के कारण। आशा है तुम्हारा एकमात्र जीवन। आशा के धागे सहित तुम सह सकते सारे दुखों को। स्वर्ग के एक सपने सहित ही तुम भूल जाते हो कि तुम्हारे चारों नरक है। तुम जीते हो सपनों में, स्वप्न जीवित रखते हो। यथार्थ यथार्थ असुंदर होता है। क्यों घटता है इतना ज़्यादा दुख और तुम क्यों नहीं जान सकते कि क्यों घट रहा होता है वह? तुम क्यों नहीं सकते उसका कारण?
दुख का कारण ढूँढने के लिए तुम्हें उसे, उससे बचना छोड़ना होगा। कोई चीज़ तुम कैसे जान सकते हो यदि तुम उससे बचते रहते हो तो? जान सकते हो तुम कोई चीज़ यदि तुम बचकर निकल भागते हो। यदि तुम जानना चाहते हो कोई चीज़ तो तुम्हें एकदम सामने ही साक्षात्कार करना होता है उस चीज़ से। जब कभी तुम दुखी होते हो, तुम आशा करने लगते हो कि आने वाला कल तुरंत ज़्यादा महत्व बन जाता है आज से। यह होता है बच निकलना। तुम भागे हो बचकर और अब आशा काम कर रही है नशे की भांति। तुम दुखी हो तो तुम नशा करते हो और तुम भूल जाते हो। अब तुम नशे में मदमस्त होते हो, आशा के नशे में। आशा जैसा कोई नशा नहीं होता। किसी मार्जीवाना, किसी एलसीडी की कोई तुलना ही नहीं इसके साथ। आशा एक परम एलसीडी है, अर्थात आशा एक ड्रग्स है, ऐसा ड्रग्स जिसके, जिस, जिसका नशा कभी नहीं उतरता। आशा के कारण ही तुम सह सकते हो हर चीज़, हर एक चीज़। हजारों नरक भी कुछ भी नहीं है उसके आगे। आशा यह रचना तंत्र कैसे काम करता है। जब कभी तुम दुखी होते हो, उदास, निराश होते हो तो तुरंत बचना चाहते हो इससे। तुम इसे भुलाने की कोशिश करते हो, इसी तरह चलती चली जाती है यह बात। अगली बार जब तुम दुखी हो तो तुमने ज़्यादा प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ेगी। जैसा कि मेरा प्रवचन समाप्त होगा और तुम हो जाओगे वैसे ही, तब भागने की कोशिश मत करना। मेरा प्रवचन भी शायद एक बचाव की भांति ही कार्य कर रहा हो। तुम सुनते हो मुझे, तुम भूल जाते हो स्वयं को। तुम सुनते हो मुझे, तुम ध्यान तो तुम्हें ध्यान देना पड़ता है मेरी ओर, लेकिन तुम्हारे स्वयं की ओर पीठ मोड़ लेते हो तुम। तुम भूल जाते हो, तुम भूल जाते हो कि तुम्हारी वास्तविक स्थिति क्या है। मैं बात करता हूँ आनंद की, आनंद विभोरता की। वह बात सत्य होती है मेरे लिए, लेकिन तुम्हारे लिए वह बन जाती है एक स्वप्न। फिर एक आ, फिर एक आशा बन जाती है कि यदि तुम ध्यान करो, यदि तुम इस पर काम करो तो ऐसा तुम्हें भी घटेगा। मत योग उपयोग करना इस नशे की भांति। तुम गुरु का उपयोग कर सकते हो नशे की भांति और तुम पर असर हो सकता है। मेरा सारा प्रयास है तुम्हें ज़्यादा जागरूक जागरूक बना देने का, ताकि जब कभी तुम दुख में पड़ो तो भागने की कोशिश मत करो। आशा शत्रु है, आशा मत करो और यथार्थ के विपरीत स्वप्न मत देखो। यदि तुम उदास हो तो उदासी ही होती है वास्तविकता। उसी के साथ रहो, उसी के साथ रहकर आगे ना बढ़, उसी पर एकाग्र हो जाओ। सामना करो उसका, होने दो उसे, उसके विपरीत मत जाना। शुरू में यह एक बहुत कड़वा अनुभव होगा, क्योंकि जब तुम सामना करते हो उस उदासी का तो वह तुम्हें घेर लेगी हर तरफ से। तुम बन जाते हो छोटे से द्वीप की भांति जिसके चारों तरफ समुद्र है उनका, और इतनी बड़ी लहरें होती हैं उदासी की, भय लगने लगता है, कंपन महसूस होता है एकदम अंतस तक।
कांपो, भयभीत हो, एक बात मत करना, भागना मत, ऐसा होने दो। इसको उतरो उसमें, जल्दी ही कड़वा उतना कड़वा ना रहेगा। जल्दी ही कड़वे साक्षात्कार से उदित हो जाता है। जल्दी ही तुम गतिमान हो रहे होगे, ज़्यादा गहरे और गहरे में उतरते हुए, और तुम ढूंढ लोगे कारण कि दुख का कारण क्या है, क्यों तुम इतने दुखी हो। कारण कहीं बाहर नहीं, वह तुम्हारे भीतर होता है, तुम्हारे दुख में छिपा होता है। दुख होता है बिल्कुल धुएँ की भांति, कहीं तुम्हारे भीतर मौजूद होती है आग। धुएँ में गहरे उतरना कि तुम ढूंढ सको आग को। कोई नहीं ला सकता अकेले धुएँ को बाहर, क्योंकि वह तो साथ जन्मता है। लेकिन यदि तुम बाहर ले आते हो आग तो धुआँ अपने से ही अदरता है। कारण ढूंढ लेना, परिणाम तिरोहित हो जाता है, क्योंकि तब कुछ किया जा सकता है। ध्यान रहे, केवल कारण के साथ ही कुछ किया जा सकता है, परिणाम के साथ नहीं। परिणाम के साथ लड़ते चले जाते हो तो वह सारा संघर्ष व्यर्थ होता है। यही है प्रतिप्रसव विधि का। कारण तक लौट जाओ, परिणाम में उतरो और कारण तक पहुँच जाओ। कारण वहीं कहीं होगा ज़रूर। परिणाम होता है ठीक तुम्हें घेरने वाले धुएँ की भांति। लेकिन एक बार धुआँ घेर लेता है तुम्हें तो तुम भाग कर चले जाते हो आशा में। तुम स्वप्न देखते हो उन दिनों का जब कोई धुआँ ना रहेगा। यह बिल्कुल मूर्खता है, न कि केवल मूर्खता है बल्कि आत्मघाती बात है, क्योंकि इसी तरह तुम चूक रहे हो कारण को। पतंजलि कहते हैं विवेकपूर्ण व्यक्ति। संस्कृत में शब्द है विवेक, इसका अर्थ होता है जागरूकता, इसका अर्थ होता है होशपूर्णता, इसका अर्थ होता है विवेकपूर्ण शक्ति, क्योंकि जागरूकता के द्वारा तुम कर सकते हो कौन चीज़ क्या है, क्या सत्य के, क्या सत्य है, क्या असत्य है, क्या परिणाम है, क्या कारण। प्रज्ञावान व्यक्ति, विवेकशील व्यक्ति, जागरूक व्यक्ति जान लेता है कि हर चीज़ ले जाती है दुख की ओर। जैसे कि तुम हो, हर चीज़ ले जाती है दुख की ओर, और ये तुम बनते हो जैसे तुम हो, और हर चीज़ ले जाती है दुख की ओर। यह कोई स्थितियों को ही बदलने की बात नहीं है, यह तुम्हारे भीतर बहुत गहराई तक उतरी चीज़ की बात है। तुम्हारे भीतर की कोई बात आनंद की संभावना को ही कुंठित कर देती है। तुम्हारे भीतर की कोई चीज़ तुम्हारी आनंदमय अवस्था तक खिलने के विरुद्ध होती है। जागा हुआ आदमी जान लेता है कि हर चीज़ दुख की ओर ले जाती है, हर एक चीज़। तुमने कर ली होती है हर बात, लेकिन क्या तुमने कभी ध्यान दिया कि हर बात की ओर ले जाती है? यदि तुम घृणा करते हो तो वह बात ले जाती है दुख तक, यदि तुम प्रेम करते हो तो वह बात ले जाती है दुख तक। जीवन में कोई तर्कयुक्त ढंग दिखाई नहीं पड़ता। व्यक्ति घृणा करता है और ले जाती है यह बात दुख की ओर। सीधा तर्क तो कहेगा कि घृणा ले जाती है दुख तक, तब प्रेम तो ज़रूर ले जाना चाहिए सुख तक। फिर तुम प्रेम करते हो और प्रेम भी ले जाता है दुख और। क्या है यह सब? क्या जीवन बिल्कुल ही अतर्क बेतुका है? क्या कहीं कुछ तर्कयुक्त नहीं है? क्या यह एक अराजकता? तुम कर लेते हो जो कुछ भी तुम करना चाहते हो और अंत में चला आता है दुख। ऐसा मालूम पड़ता है कि दुख एक राजमार्ग है और हर मार्ग उस तक आ पहुँचता है। हाईवे। जहाँ कहीं से भी तुम प्रारंभ करना चाहो, तुम कर सकते हो प्रारंभ। दाएँ बाएँ मध्य, हिंदू, मुसलमान, ईसाई, जैन, पुरुष, स्त्री, ज्ञान, अज्ञान, प्रेम, करुणा, घृणा, हर चीज़ पहुँचा देती है दुख तक। यदि क्रोध में होते हो तो वह तुम्हें ले जाता है दुख की ओर। यदि तुम क्रोध नहीं करते हो, वह बात भी ले जाएगी दुख की ओर। जान पड़ता है कि दुख मौजूद होता है। जो कुछ तुम करते हो वह अप्रासंगिक है। अंततः आखिरी में तुम आ पहुँचते हो उसी तक। मैंने सुनी है एक कथा और मुझे सदा ही प्यारी रही है यह। तो करने से पहले kindly subscribe the channel and like the video. अब मैं आगे पढ़ता हूँ। एक मनोविश्लेषक कहानी है। एक मनोविश्लेषक एक खाना देखने गया था। उसने एक पागल के बारे में पूछा सुपरिटेंडेंट से, जो चीख रहा था और रो रहा था और पटक रहा था अपना सिर दीवार पर। उसके हाथ में सुंदर स्त्री की तस्वीर थी। पूछा उस मनोचिकित्सक ने, साइकेट्रिस्ट ने, क्या हुआ है इस आदमी को? सुपरिटेंडेंट ने कहा, यह आदमी इस स्त्री को प्रेम कर रहा था। यह पागल हुआ क्योंकि वह स्त्री इससे विवाह करने को राजी नहीं हुई, इसलिए वह पागल हो गया। तर्कयुक्त सीधी साफ बात। लेकिन उससे अगले में एक और पागल था और वह भी चीख रहा था, रो रहा था, पीट रहा था अपना सिर। उसके हाथ में भी उसी स्त्री की तस्वीर थी और वह उसको मार रहा था, पीट रहा था, थूक रहा था तस्वीर पर, गाली गलौज कर रहा था। पूछा साइकेट्रिस्ट साइकेट्रिस्ट ने उससे, क्या हुआ इस आदमी को? इसके पास भी वही तस्वीर है, इसको क्या हुआ? सुपरिटेंडेंट बोला, यह आदमी भी इसी स्त्री के प्रेम में पागल था और मान गई और विवाह कर लिया इससे, और विवाह के बाद जो झगड़े हुए उससे यह पागल हो गया। स्त्री अस्वीकार करती है कि स्वीकार करती है, इससे अंतर नहीं पड़ता है। तुम विवाह करो करो, इससे भी अंतर नहीं पड़ता है। मैंने गरीब लोगों को दुखी होते देखा है, मैंने अमीर लोगों को दुखी होते देखा है। असफल और सफल दोनों दुखी हो जाते हैं। जो कुछ भी तुम करते हो अंततः तुम आ पहुँचते हो लक्ष्य तक, और वह है दुख। क्या हर रास्ता नरक तक ले जाता है? बात क्या होती है?
तब तो कहीं कोई विकल्प नहीं जान पड़ता। हाँ, हर चीज़ ले जाती है दुख में। यदि तुम वैसे ही बने रहते हो तो मैं कहूँगा दूसरी बात। यदि तुम बदल जाते हो तो हर चीज़, हर वस्तु ले जाती है स्वर्ग की ओर, हर चीज़ ले जाती है स्वर्ग की ओर। यदि तुम वैसे के वैसे बने रहते हो तो तुम ही रहते हो आधार, ना कि तुम जो करते हो। तो तुम करते हो वह अप्रासंगिक होता है। गहराई में तुम ही होते हो, चाहे तुम घृणा करो या प्रेम करो। वह तुम ही होते हो जो अंततः दुख या सुख की या पीड़ा या आनंद की घटना निर्मित करते हैं। जब तक कि तुम नहीं बदल जाते, तब तक वो घटनाएँ घटती रहेंगी। मत घृणा से प्रेम तक जाना, इस स्त्री से उस स्त्री तक, इस घर से उस घर तक, यह मदद नहीं करेगा। तुम समय और ऊर्जा बर्बाद कर रहे होते हो। तुम्हें बदलना होगा स्वयं को। क्यों हर चीज़ ले जाती दुख में? पतंजलि कहते हैं, विवेकपूर्ण व्यक्ति जानता है हर चीज़ दुख की ओर ले जाती है। परिवर्तन के कारण, चिंता के कारण, पिछले अनुभवों के कारण। ये वचन समझ लेना जैसे ही जैसे हैं। जीवन में हर चीज़ परिवर्तित हो रही। जीवन के ऐसे गतिमय प्रवाह में तुम किसी चीज़ की अपेक्षा नहीं कर सकते। यदि तुम अपेक्षा करते हो तो तुम दुखी होगे, क्योंकि अपेक्षाएँ, एक्सपेक्टेशंस संभव होती हैं एक निश्चित और चिरस्थायी संसार में। बदलते हुए गतिमय प्रवाह जैसे संसार में किन्हीं अपेक्षाओं की संभावना नहीं होती है। तुम प्रेम करते हो किसी स्त्री से, वह बहुत ज़्यादा प्रसन्न पड़ती है, लेकिन अगली सुबह वह नहीं रहती वैसी। तुमने उसे प्रेम किया था उसकी प्रसन्नता के कारण। तुमने उसे प्रेम किया क्योंकि वह गुणवत्ता थी प्रसन्नचित्त रहने की, लेकिन अगली सुबह वह प्रसन्नता मिट चुकी होती है। वह गुणवत्ता मौजूद ना रही और वह स्वयं अपने से विपरीत हो चुकी है। वह दुखी होती है, क्रोधित होती है, उदास, झगड़ालू, काट खाने को आतुर होती है। करोगे क्या? तुम कोई आशा नहीं रख सकते। हर बदलती है, हर चीज़ बदलती है, हर पल। तुम्हारी सारी अपेक्षाएँ तुम्हें ले जाएँगी दुख में। तुम विवाह करते हो एक सुंदर स्त्री से, लेकिन वह बीमार पड़ सकती है, सुंदर मिट सकता है, चेचक हो सकते हैं, चेहरा बिगड़ सकता है। क्या करोगे तुम? मुल्ला नसरुद्दीन की पत्नी एक बार उससे कहा, लगता है कि अब तुम मुझे प्रेम नहीं करते। क्या तुम्हें याद है, या क्या तुम चुके हो कि मौलवी के सामने तुमने वादा किया था कि तुम हमेशा मुझे प्यार करोगे, तुम हमेशा मेरा साथ दोगे सुख में और दुख में। मुल्ला कहने लगा, हाँ मैंने वायदा किया था, मैंने बिल्कुल किया था वायदा, और वह खूब याद है मुझे। चाहे वह सुख की घड़ी हो या दुख की घड़ी हो, मैं साथ रहूँगा तुम्हारे। लेकिन मैंने कभी नहीं कहा था मौलवी से कि मैं तुम्हें प्रेम करूँगा बुढ़ापे में। यह बात कभी नहीं थी उस वायदे का हिस्सा। लेकिन बुढ़ापे बुढ़ापा आ जाता है, चीज़ बदलती हैं। एक सुंदर चेहरा असुंदर हो जाता है, सुखी आदमी दुखी हो जाता है।
बहुत कोमल व्यक्ति बहुत कठोर हो जाता है, गुनगुनाहट तिरोहित हो जाती है और झगड़ालू वृत्ति प्रकट होती है। जीवन प्रवाह है और हर चीज़ बदलती है। कैसे तुम अपेक्षा कर सकते हो? तुम अपेक्षा करते हो तो दुख आ बनता है। पतंजलि कहते हैं, परिवर्तन के कारण दुख घटित होता है। यदि जीवन पूरी तरह जड़ जड़ होता और कहीं कोई परिवर्तन नहीं होता, तुम प्रेम करते किसी लड़के और वह लड़की हमेशा बनी रहे, सोलह साल की, हमेशा गुनगुनाती रहे, हमेशा खुश रहे, आनंदित रहे, तुम भी वैसे ही रहो, जड़ अस्तित्व निसंदेह तब तुम व्यक्ति ना रहोगे। जीवन जीवन नहीं होगा, वह जड़ पत्थर होगा, पर कम से कम आशा इच्छाएँ पूरी हो जाएँगी। लेकिन एक कठिनाई होती है, इससे एक ऊब आ बनेगी और वह निर्मित कर देगी दुख को। परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन तब ऊब आ बनेगी, बोर हो जाओगे आप। यदि चीज़ें नहीं बदलती हैं तो लाइफ बोरिंग हो जाती है। यदि पत्नी मुस्कुराती रहे मुस्कुराती रहे रोज, तो कुछ दिनों बाद तुम थोड़े चिंतित हो जाओगे, क्या हुआ इस स्त्री को, क्या इसकी मुस्कान असली है या केवल यह नाटक कर रही है। अभिनय में मुस्कुराते रह सकते हो, तुम मुख पर ऐसा नियंत्रण रख सकते हो। मैंने देखा जो लोगों को नींद में भी मुस्कुरा रहे होते हैं, राजनीतिक और इसी तरह के कई लोग निरंतर ही मुस्कुराना पड़ता है, तब उनके होंठ में एक स्थायी आकार धारण कर लेता है। यदि तुम कहो उनसे कि मुस्कुराए नहीं तो वे कुछ नहीं कर सकते, उन्हें मुस्कुराना ही पड़ेगा। वह बात एक ढंग बन चुकी होती है, लेकिन तब ऊब आ बनती है और वह ऊब तुम्हें ले आएगी दुख की ओर। स्वर्ग में हर चीज़ स्थायी होती है, कोई चीज़ नहीं बदलती, हर चीज़ वैसी ही बनी रहती है जैसे कि होती है, हर चीज़ सुंदर। बर्ट्रेंड रसल ने अपनी आत्मकथा में लिखा है, मैं नहीं जाना चाहूँगा किसी जन्नत में, किसी स्वर्ग में, क्योंकि वह बात बहुत ज़्यादा उबाऊ होगी। हाँ, वह बात बहुत उबाऊ होगी। जरा सोचो तो उस जगह जहाँ सारे पंडित, पुरोहित, पैगंबर, तीर्थंकर, बुद्ध पुरुष एकत्रित हो गए हों और कुछ न बदलता हो, हर चीज़ निश्चल बनी रहती हो, कोई गति ना हो। वह तो रंगों से सजाई तस्वीर मालूम हुई जो कि वास्तव में जिंदा ना हो। कितना देर तक तुम जी सकते हो उसमें? रसल ठीक कहता है, यदि यही स्वर्ग है तब तो नरक बेहतर है, कम से कम कुछ परिवर्तन तो होगा वहाँ। नरक में हर चीज़ बदल रही होती है, लेकिन तनी अपेक्षाओं की पूर्ति नहीं की जा सकती। यही अड़चन मन के साथ। यदि जीवन निरंतर गतिमय होता है तो अपेक्षाओं की पूर्ति नहीं हो सकती। यदि जीवन होता है एक निर्धारित घटना तो अपेक्षाएँ पूरी हो सकती थीं, इतनी ज़्यादा कि तुम ऊब महसूस करने लगते। तब कहीं कोई रस नहीं रहता, हर चीज़ धुंधली पड़ गई होती, कुनकुनी, कोई परिवर्तन नहीं।
सदा चिंता मौजूद होती है तुम्हारे भीतर। मैं कहता हूँ सदा ही। यदि तुम गरीब हो तो चिंता होती है कि धन कैसे पालें। यदि तुम धनवान बन जाते हो तो तुम चिंता होती है कैसे उसे बनाए ही रहें जैसे कि तुम, जैसे कि प्राप्त किया है। सदा भय रहता है चोरों का, डाकुओं का और सरकार का, जो कि एक संगठित डकैती होती है। टैक्सेस का भय है और कम्युनिस्ट सदा आने आने को ही हैं। यदि तुम गरीब होते हो तो तुम्हें चिंता होती है कैसे पाले धन। यदि तुम पा लेते हो तो तुम्हें चिंता है कैसे उसे पास बनाए रखें जिसे कि तुमने पाया है, लेकिन चिंता तो बनी ही रहती है। अभी उस दिन एक जोड़ा आया मेरे पास और पुरुष कहने लगा, यदि मैं स्त्री के साथ होता हूँ तो बेचैनी होती है, क्योंकि यह बात तो निरंतर संघर्ष की होती है, और यदि मैं स्त्री के साथ ना रहूँ तो यह एक निरंतर बेचैनी बनी रहती है, मैं अकेला हो जाता हूँ। स्त्री पास ना हो तो अकेलापन बन जाता है और एक फ़िक्र, स्त्री पास में हो तो दूसरे के साथ चली ही आता उसकी अपनी समस्याएँ, और समस्याएँ दुगनी नहीं होती जब दो व्यक्ति मिलते हैं, वे तो कई गुना हो जाती हैं। पुरुष अकेला नहीं रहता क्योंकि वह अकेलापन बना देता है चिंता। पुरुष स्त्री के साथ नहीं रह सकता क्योंकि तब स्त्री बना देती है चिंता। यही बात सत्य है स्त्री के लिए भी। चिंता तुम्हारे जीवन का एक ढंग ही बन जाती है। जो कुछ भी घटता है चिंता तो बनी रहती है। पिछले अनुभव संस्कार दुख निर्मित करते हैं, क्योंकि जब कभी तुम जीते हो पिछले अनुभव द्वारा, यह बात तुम्हें एक लकीर खींच देती है। यदि कोई अनुभव बहुत बहुत बार दोहराया जाता है तो लकीर ज़्यादा गहरी हो जाती है। तब जीवन विभिन्न अनुभवों तरीकों से गतिमान हो और ऊर्जा तुम्हारे पिछले अनुभवों की उस लीक में ना बह रही हो तो तुम अधूरापन अनुभव करते हो। लेकिन यदि जीवन उसी तरह बना रहे और ऊर्जा उसी लीक से बहती रहती है, तब तुम ऊब अनुभव करते हो। तब तुम तब तुम्हें चाहिए होती है उत्तेजना। यदि उत्तेजना हो तो तुम अनुभव करते हो प्रयोजन ही ही क्या है जिए जी प्रयोजन ही क्या है जिए चले जाने का। तुम रोज रोज वही भोजन खा सकते। मैं खा सकता हूँ वही भोजन, मेरी बात छोड़ दो, तुम नहीं खा सकते। यदि तुम रोज बदलते हो खाने को चीज़ें, यह बात भी चिंता और मुसीबत खड़ी कर दे, क्योंकि शरीर भोजन के साथ अनुकूलित हो जाता है और यदि तुम हर रोज बदलते हो उसे तो शरीर का रसायन बदल जाता है और शरीर असुविधा अनुभव करता है। शरीर सुविधा अनुभव करता है यदि तुम एक ही तरह का भोजन खाते हो, लेकिन तब मन नहीं अनुभव करता सुविधापूर्ण। यदि तुम जिए हो तुम्हारी पीछ, पिछली आदतों के द्वारा तो शरीर सदा अनुभव करेगा सुविधापूर्ण, क्योंकि शरीर एक यंत्र है, वह नए के लिए उत्सुक नहीं, वह तो बस वही बातें चाहता है। शरीर को चाहिए एक ही दिनचर्या, मन सदा चाहता है परिवर्तन, क्योंकि मन स्वयं ही एक गतिमय घटना है। पल भर के लिए मन वही रहता जो पहले रहता है, वह बदलता ही जाता है। दुख मुक्ति दृष्टा दृश्य वियोग से, पेज तीन सौ अठहत्तर। ओशो बुलाते हैं तुम्हें, पतंजलि योग सूत्र भाग दो, पार्ट वन समाप्त। Thank you.